आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is change the following as directed. देखो जैसा गिवन है ना ब्रैकेट में, हमें सेंटेंस को वैसे ही चेंज करना है। क्या बोला गया है? चेंज इनटू इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव में चेंज करना है। सेंटेंस क्या है? सेंटेंस है she is your mother. Affirmative sentence है, fine, we can write it is affirmative. A double F I R M A T I V E, it is an affirmative sentence. क्या बोल रहा है? वो कह रहा है she is your mother, ठीक है, कि वो तुम्हारी क्या है, माँ है। कौन है? माँ है, ठीक है। तो हमें इसे इंटरोगेटिव में करना है, तो हम क्या करेंगे, हम पूछेंगे कि क्या वो तुम्हारी माँ है। तो जब भी हम ऐसा कहते हैं या पूछते हैं तो देखो अगर व्हाट वाला कोई सीन होता है, यानी कि क्वेश्चन वर्ड है what who, तो उसमें तो हम वो पहले लगा देते हैं। बट अगर नॉर्मल सेंटेंस अफर्मेटिव को आपको बनाना है तो आपको ऑक्सिलरी वर्ब को पहले यूज़ करना होगा, यानी कि यहाँ पे is auxiliary verb है तो उसको आप पहले यूज़ करेंगे। उसके बाद आप सेंटेंस के जो सब्जेक्ट है उसको रखेंगे। तो शी यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट वर्क कर रहा है तो शी उसके बाद आ जाएगा। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद जो भी बाकी का फ्रेज गिवन है वो आ जाएगा। जैसे यहाँ पे your mother है तो your mother उसके बाद एज it is आ जाएगा, ठीक है। We will write your mother. तो करेक्ट सेंटेंस क्या बन गया, अगर हमें इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाना है तो वो क्या हो जाएगा, is she your mother. मतलब यहाँ पे ना क्वेश्चन मार्क और ऐड होता है। क्यों ऐड होता है? जब भी हम इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं ना तो हम इंटरोगेशन दिखाने के लिए, जो कि सेंटेंस इंटरोगेटिव में हम क्वेश्चन मार्क जरूर लगाते हैं। अगर ये क्वेश्चन मार्क नहीं होता तो सेंटेंस इनकम्प्लीट माना जाता है। This is important. So we will say is she your mother, क्या वो तुम्हारी माँ है। That is the correct answer of the given question. So this was it. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।